हाय फ्रेंड्स, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम विश्वजीत डे जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। उन्होंने मुझसे सन 1944 की गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था, Samuel Reshevsky versus Arnaldo Vasconcellos. Directly game को शुरू किया जाए। सैमुअल ने यहाँ ई फोर के साथ शुरू किया, फ्रेंच डिफेंस यहाँ आर्नोल्डो ने ई सिक्स के साथ खेला। डी फोर हुआ, D five, E five advance variation from that side, C five, attacking the base of pawn chain, accept किया यहाँ D take C five, knight आया डी सेवन स्क्वायर पर, then knight F three, centre का पॉन बचाना भी जरूरी था। Bishop takes C five, bishop आया डी थ्री स्क्वायर पर, नाइट ई सेवन और इसके बाद White ने यहाँ कैसल किया, knight C six, bishop F four, pawn पर कुछ देर के लिए डिफेंस हो चुका है। क्वीन गई सी सेवन स्क्वायर पर, प्रेशराइजिंग this pawn, लेकिन खतरे की कोई बात नहीं है, इसीलिए सैमुअल ने यहाँ अपने नाइट को सी थ्री स्क्वायर पर प्लेस किया। क्या हो अगर इस पॉन को जीतने की कोशिश की जाए, नाइट टेक सी फाइव, वो वर्क नहीं करने वाला, knight take C five, knight take C five और इसके बाद यहाँ White के पास दो ऑप्शन है। पहली ऑप्शन है रुक को इस नाइट पर लगाया जाए, लेकिन ऐसा करने के बाद यहाँ ये एफ पॉन आगे पुश हो जाएगा। उसके बाद यहाँ क्वीन से एक चेक आ सकती है, उनके बाद उसके बाद अपने अपने प्रॉब्लम्स है, लेकिन नाइट बी फाइव का मूव ज़्यादा बेहतर होगा। डायरेक्टली क्वीन पर अटैक बनेगा और नाइट को अनडिफेंडेड करवाने का काम किया जा सकता है, क्वीन को पीछे ही जाना होगा। खैर, यहाँ खेला गया ए सिक्स पहले, ताकि नाइट यहाँ इस बी फाइव स्क्वायर पर आ ही ना पाए। रुक आया ई वन स्क्वायर पर, pawn is safe now, queen गई बी सिक्स स्क्वायर पर और डायरेक्टली यहाँ इस एफ टू पॉन पर अटैक है और साथ ही साथ फॉक है इस बी टू पॉन पर भी। तो बिशप जी थ्री पहले एफ टू पॉन का बचाया गया, queen takes B two, poisonous pawn, knight पर अटैक है, तो यहाँ पर नाइट मेरे ख्याल से ए फोर स्क्वायर पर बेटर वर्क कर जाता, forking bishop and this and queen. पर चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया knight takes D five, knight sacrifice आया क्यों, एक्सेप्ट किया गया E takes D five, then rook आया बी वन स्क्वायर पर, क्वीन पर अटैक बना, क्वीन पहुंच गई ए थ्री स्क्वायर पर, then ई सिक्स और यहाँ ब्लैक शायद खामियाजा ना भुगत ले अभी तक कैसल ना करने का। एफ टेक्स ई सिक्स से प्रॉब्लम क्या है, रुक टेक्स ई सिक्स चेक होगा, कैसल चांस यहाँ खत्म होता है, लेकिन नाइट एफ सिक्स, नाइट के एफ सिक्स स्क्वायर पर आने के बाद हुआ E takes F seven with check, king takes F seven, then bishop आया एच फोर स्क्वायर पर और बिशप के एच फोर स्क्वायर पर आने के बाद क्या हो सकता है, नाइट की चेक भी वर्क नहीं करने वाली है। यहाँ करने को तो बहुत कुछ किया जा सकता था, ब्लैक अपने किंग को मूव कर सकता था एफ एट स्क्वायर पर, या फिर क्वीन टेक्स ए टू भी ऑप्शन बुरी तो नहीं थी, हाँ, लेकिन इससे White को थोड़ी डोमिनेंस मिलती है। लेकिन नाइट के बी फोर स्क्वायर पर जाने के बाद प्रॉब्लम शुरू हो गई। यही मेरे ख्याल से White आय कर रहे थे और ये वीकनेस यहाँ ब्लैक ने अपने हाथों से दे दी है। ब्लैक का इरादा है यहाँ इस नाइट तक अटैक बनाने का, लेकिन उससे पहले चेक देने की बारी आई सैमुअल की। यहाँ पर हुआ knight E five check, king यहाँ गया एफ एट स्क्वायर पर। क्या ये किंग कुछ वर्क करता?
जी एट स्क्वायर पर I don't think so bishop takes F six knight eliminate हुआ। नाइट का एलिमिनेट होने का मतलब है डायरेक्ट क्वीन की एंट्री होगी। G takes F six then queen H five जाएगा ही जाएगा then F takes E five हो भी गया तो उसके बाद होगा क्वीन टेक्स ई फाइव और अगले मूव में यहाँ रुक पर अटैक होगा। रुक को बचाया ही नहीं जा पाएगा। रुक जी एट का सीधा सा मतलब क्वीन एफ़ सिक्स और इस रुक की मदद से वो चेकमेट होगी। लेकिन और बहुत सोल्यूशन है उस प्रॉब्लम के। यहाँ खेला गया नाइट टेक्स डी थ्री और सीधा बिशप को एलिमिनेट किया गया। ब्लैक को कोई प्रॉब्लम अभी लग भी नहीं रही होगी, क्योंकि ब्लैक यहाँ रुक पर भी अटैक बना रहा है। उसने जल्दबाजी नहीं की बिशप को लेने की, लेकिन ये बिशप चेक भी दे रहा है, वही काम खेला गया। Bishop takes G seven check. यहाँ इस चेक के बाद प्रॉब्लम ये है ब्लैक की गेम में कि उसका किंग पूरी तरह से एक्सपोज्ड हो चुका है। किंग टेक्स जी सेवन हुआ, then rook takes B seven check. Friends, एक और रुक सेक्रीफाइस आया है। आखिर ये सैमुअल को हुआ क्या है? यहाँ अगर बिशप टेक्स बी सेवन किया गया तो सीधा क्वीन की चेक आएगी। तो और अब ब्लैक जिस भी तरीके से चाहे इस गेम को बढ़ाए, ये गेम चेकमेट तक आराम से पहुँच सकती है। किंग एफ़ सिक्स होगा, then queen H four check होगा, और अगर ये किंग ई सिक्स स्क्वायर पर गया तो डिस्कवर्ड चेक के खतरे हैं ही, लेकिन क्वीन एच सिक्स चेक होगा। King E seven, queen G seven check, king E six, then queen F seven check. King जब फाइनली डी सिक्स स्क्वायर पर पहुंचेगा तो क्वीन डी सेवन चेक पर ये मेट होगी। लेकिन अगर यहाँ किंग को एफ फाइव स्क्वायर पर लेकर जाया भी गया तो भी प्रॉब्लम नहीं है। क्वीन एच फाइव चेक होगा, king F six, queen F seven check, king G five, knight F three check होगा। किंग को एच फाइव में ही जाना होगा, देन रुक से चेक आएगी और वो मेट होगी। लेकिन चलते हैं एक्चुअल गेम पर। यहाँ ब्लैक ने इसीलिए इस रुक को तो नहीं लिया है। बिशप गया बी सेवन स्क्वायर पर और चलिए फायरिंग लाइन कुछ देर के लिए क्लोज हुई है, परमानेंटली नहीं। क्वीन एच फाइव और एच फाइव के ऊपर क्वीन आने का मतलब है चेक कहाँ से आने वाली है दिख रहा है। रुक आया एफ एट स्क्वायर पर। यहाँ ब्लैक ने एफ सेवन स्क्वायर को तो बचा लिया है, लेकिन क्वीन जी फाइव चेक, क्योंकि यहाँ ये बिशप फिलहाल पिन है with the help of that rook, तो कोई इश्यूज नहीं है। किंग आया यहाँ से एफ एट स्क्वायर पर। ब्लैक के किंग के लिए ब्रीदर हुआ कि उसका किंग अब एच एट स्क्वायर पर पहुंच चुका है, लेकिन नाइट जी सिक्स चेक। यहाँ सैमुअल गेम को इस तरह से खेल रहे थे कि यह गेम या तो उनकी होने वाली है या उनके ओपोनेंट की। एच टेक्स जी सिक्स होने के बाद अब क्या किया जाए? मेरे ख्याल से चेकमेट की गेम काफ़ी नज़दीक पहुंच चुकी है। इनफैक्ट अगर रुक टेक्स सी सेवन किया भी गया तो भी कोई इश्यूज नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ से ब्लैक क्या करेगा, मेरे ख्याल से चेक भी देगा तो उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्वीन एक्सचेंज हो जाएंगी। नाइट जब सी वन स्क्वायर पर जाएगा तो बस लगातार दो मूव्स में दो चेक देनी है यहाँ गेम को ख़त्म करने के लिए। लेकिन रुक एफ सेवन भी वर्क नहीं करने वाला क्योंकि क्वीन एच सिक्स चेक होगा, king G eight, then rook takes E eight with check. Queen अगर बीच में लग भी गई then rook takes F eight check, rook takes F eight होने के साथ ही क्वीन एच सेवन चेक और वो मेट होगी।
तो यहाँ पर वाइट ने इस ऑप्शन को इसे चुना नहीं था, उन्होंने पहले डायरेक्टली ही यहाँ से चेक दे दी। किंग जब जी एट स्क्वायर पर गया, उसके बाद हुआ queen takes G six check, king H eight square पर, और फिर यहाँ इस बिशप को लिया गया रुक टेक्स ई सेवन, और किसी भी तरह का कोई बैक रैंक चेकमेट का चांस नहीं दिया यहाँ पर ब्लैक को, और अर्नोल्डो को फाइनली रिजाइन करना ही पड़ा। फ्रेंड्स, क्या गजब की गेम थी ये। मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों को ये गेम ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.